नमस्कार दोस्तों, NR study e learning platform पर आपका स्वागत है। अगर पहले तो अगर आपने हमारे channel NR study e learning को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट 11 की, यानी ग्यारहवें प्रैक्टिस सेट के बारे में बात करने वाले हैं। तो जल्दी से जुड़ जाइएगा। अगर आप हमें फेसबुक पर लाइव देख रहे हैं तो पहले तो पेज को फॉलो कर लीजिएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल का लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा। बिल्कुल स्वागत है आपका, बिल्कुल जय श्री कृष्णा, बिल्कुल जय श्री राम, बिल्कुल नमस्ते, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका सभी का, बिल्कुल बिल्कुल। तो दोस्तों पहले तो हम थ्री टॉपर्स के नाम आपको घोषित कर देते हैं जिन्होंने पिछली क्लासों के अंदर अच्छा प्रदर्शन किया। तो देखिएगा पहले स्थान पर है कालू सिंह, कालू सिंह है पहले स्थान पर, कालू सिंह नीना नामा, कालू सिंह नीना नामा के नाम से आईडी है, तो यह है पहले स्थान पर। और दूसरे स्थान पर है प्रहलाद जोशी, दूसरे स्थान पर रहे हैं प्रहलाद जोशी। और तीसरे स्थान पर है अजय सिंह, तीसरे स्थान पर है अजय सिंह। तो यह रहे तीन टॉपर्स आपके नाम। तो तीन टॉपर्स के नाम घोषित हो चुके हैं। अगर आप भी इन टॉपर्स में आना चाहते हैं तो आज की क्लास पूरी अटेंड करें और बिल्कुल आज की क्लास धमाकेदार होने वाली है। तो चलते हैं दोस्तों आज के मोटिवेशन की ओर। पहले तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। तो दोस्तों चलते हैं, उससे पहले साथ ही उसी चैनल के नीचे आपको एक और चैनल मिल जाएगा NR STUDY NCERT, तो उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके अंदर आपको एनसीईआरटी के लेक्चर उपलब्ध होंगे। चलो दोस्तों चलते हैं आज के मोटिवेशन की ओर। देखिएगा आज का मोटिवेशन है आपके सामने, हौसले बुलंद कर रास्ते पे चल दे, हौसले बुलंद कर रास्ते पे चल दे, तुझे तेरा मुकाम मिल जाएगा, तुझे तेरा मुकाम मिल जाएगा। बढ़कर अकेला तू पहल कर दे, बढ़कर अकेला तू पहल कर, देख कर तुझको काफिला खुद बन जाएगा, देख कर तुझको काफिला खुद बन जाएगा। यानी आपको काफिले के लिए लोगों के पीछे नहीं भागना पड़ेगा, काफिला अपने आप बन जाता है। क्योंकि जब आपकी मेहनत और लगन इतनी मजबूत हो तो लोग आपसे ज़रूर जुड़ते हैं। कहते हैं ना कि संघर्ष के समय आदमी अकेला होता है और सफलता में पूरी दुनिया उसके साथ होती है। तो यही और यही देखो, इसी प्रकार ये ज़िंदगी चलती है, संघर्ष से ये ज़िंदगी चलती है। संघर्ष के साथ हमें आगे बढ़ना चाहिए जिससे हमें जो हम चाहते हैं वो मंजिल प्राप्त कर सके। क्योंकि संघर्ष में तो आदमी हमेशा अकेला ही होता है। कहता है ना कि हमारा दुखड़ा में काम नहीं है, अरे उस दुखड़े में आपको अकेला रहना पड़ेगा। क्योंकि ये मान के चलिए ये दुनिया स्वार्थी है, अपनी सफलता से इस दुनिया को बता दो कि आप में कितना दम है। तो चलते हैं दोस्तों इस धमाकेदार मोटिवेशन के साथ आज की क्लास को शुरुआत करते हैं। बिल्कुल स्वागत है सभी का।
बिल्कुल, तो दोस्तों जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। बिल्कुल स्वागत है आपका। तो ये है आपके स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन। तो ये देखिएगा क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था में क्रोध संवेगों के प्रयोग के लिए उपयुक्त है? देखो निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था क्रोध संवेगों के लिए उपयुक्त है, सर्वाधिक उपयुक्त कौन से उपयुक्त है आपको बताना है। ऑप्शन ए शैक्षिक प्रतिस्पर्धा, ऑप्शन बी ग्रेड प्रतिस्पर्धा, ऑप्शन सी ड्रामा एवं नाटकों में अभिनय, ऑप्शन डी प्रतिस्पर्धात्मक खेलकूद प्रतियोगिताएं। चलो जल्दी से करेक्ट आंसर बता दीजिएगा। यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था क्रोध संवेगों के प्रयोग के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है, यानी क्रोध कहाँ पर उपयुक्त होगा तो ये आपको बताना है। शैक्षिक प्रतिस्पर्धा के लिए या ग्रेड प्रतिस्पर्धा के लिए या ड्रामा एवं नाटकों में अभिनय के लिए या प्रतिस्पर्धात्मक खेलकूद प्रतियोगिताओं में। अरे क्रोध कहाँ उपयुक्त होता है? अरे क्रोध सबसे ज़्यादा अगर कहीं देखो क्रोध का भी उपयोग होता है कहीं ना कहीं, बिल्कुल। तो क्रोध का उपयोग हम कहाँ कर सकते हैं, बालक कहाँ कर सकते हैं, तो ये आप ज़रूर बताएं। बिल्कुल बिल्कुल सभी के करेक्ट आंसर आ रहे हैं, बिल्कुल स्वागत है सभी का, बिल्कुल बिल्कुल जल्दी से जुड़ जाइएगा बिल्कुल। और ये क्लास धमाकेदार चलती रहेगी जब तक रीट के एग्जाम नहीं हो जाते, जब तक CTET के एग्जाम नहीं हो जाते, ये आपके मनोविज्ञान की क्लासें और हिंदी की क्लासें चलती रहेगी। चाहे मॉडल पेपर पंद्रह ही नहीं, हम पचास साठ सत्तर जितने भी मॉडल पेपर उपलब्ध होंगे सारे करवाएंगे आपको, बिल्कुल आप बेफिक्र होकर लगे रहिएगा। और आपके राजस्थान जीके की भी एमसीक्यू चल रही है तो उसके भी क्वेश्चन आप देख लीजिएगा। और मनोविज्ञान की पूरी क्लास आपको प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगी, जिसके अंदर पूरे नोट सहित आपको पूरा मिल जाएगा। चलो करेक्ट आंसर बता देते हैं, ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा, प्रतिस्पर्धात्मक आपके खेलकूद की प्रतियोगिताओं के अंदर। आपको पता है जब खेलकूद होता है तो बालक कहता है ना, ले अब आ मैं तुझे बताता हूँ कि नहीं कैसे तूने मुझे पछाड़ा है ना। तो देखो खेलकूद के अंदर क्रोध की भावना या क्रोध क्रोध का संवेग होना बहुत जरूरी है, क्योंकि क्रोध के माध्यम से उसके अंदर हिम्मत पैदा होती है कि नहीं अब आने दो, तो वो देखो क्रोध होता है उस समय, तो वहां पर संवेग सर्वाधिक उपयुक्त कहाँ है, खेलकूद की भावना के समय। जब आप खेलकूद खेलते हो तो खेल के समय ये यानी खेल प्रतिस्पर्धा के समय ये हो सकता है, बिल्कुल वहां पर उपयुक्त होता है। चलो बिल्कुल ऑप्शन फोर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। हमने हम भी तो करते थे क्रोध कि जे जो शांत दिखने वाला होता है कि खेल के अंदर पता चल जाता है कि उससे कितना गुस्सा आता है, तो वही चीज़ है यहाँ पर ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर होगा बिल्कुल। चलो भाई चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। चलो चलो आपके सामने क्वेश्चन है, बालक के संवेगात्मक अनुभव का विश्लेषण निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है?
बालक के संवेगात्मक अनुभवों का विश्लेषण निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन ए है यहाँ पर उनके मुख आकर्षण द्वारा, उनके अंतर्निरीक्षण द्वारा, या मनोहारिक परिवर्तनों द्वारा, या उद्दीपकों की प्रतिक्रिया द्वारा। आपको बताना है कि बालकों के संवेगात्मक अनुभवों का विश्लेषण। आज आपको थोड़ी स्क्रीन अलग लग रही है ना, बिल्कुल ये इसीलिए हमने कर रखी है कि इससे जो निकलने वाले मोबाइल की जो रेडियस होती है, मतलब किरणें होती है, उससे आपकी आंखों पर प्रभाव ना पड़े। आपको अच्छा लग रहा होगा ना, बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा होगा। तो आपको बताना है कि बाल बालक के संवेगात्मक अनुभवों का विश्लेषण निम्न में से किसके द्वारा किया जा सकता है, जल्दी बताएं। आपको चारों ऑप्शन बता चुके हैं, उनके मुख आकर्षण द्वारा, उनके अंतर्निरीक्षण द्वारा, या मनोहारिक परिवर्तनों द्वारा, या उद्दीपकों की प्रतिक्रिया द्वारा। आपको संवेगात्मक अनुभवों का विश्लेषण करना है। देखो सीधी सी बात है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी उद्दीपकों की प्रतिक्रिया द्वारा। आपको पता है जिस बालक जिस उद्दीपक को पाना चाहता है तो उसके माध्यम से हम संवेग का पता लगा लेते हैं। यानी कहता नहीं नहीं नहीं, नहीं मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, तो हम उससे पता लगा लेते हैं कि बालक के संवेगात्मक अनुभव क्या है, वो किस रूप में हमसे मांगता है। कुछ गुस्से में मांगते हैं, कुछ एक बाटोलैंड होकर मांगे, नहीं मन सोई दे सोई दे, ना। तो इस प्रकार बालक के संवेगात्मक अनुभव को हम महसूस कर सकते हैं, उनका विश्लेषण किया जा सकता है, यानी उद्दीपकों की प्रक्रिया द्वारा। यानी उद्दीपकों की प्रक्रिया द्वारा था तो उद्दीपक जो वो पाना चाहता है, जैसे कि कुछ भी हो सकता है, खेल खिलौने वगैरह कुछ भी है ना। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फोर यहाँ पर। बिल्कुल स्वागत है आपका, बिल्कुल जिन्होंने ऑप्शन फोर आंसर दिया है बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है। तो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। चलो आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है कि वह स, वह संवेग जो शिशु में सर्वप्रथम दृष्टिगोचर होता है। आपको बताना है कि सबसे पहला संवेग कौन सा शिशु के अंदर दृष्टिगोचर होता है। तो आपको बताना है कि भय, सामान्य उत्तेजना, दुख या प्रसन्नता। जल्दी बताइएगा वह संवेग जो शिशु के अंदर सर्वप्रथम दृष्टिगोचर होता है। तो जल्दी से करेक्ट आंसर बता दीजिएगा क्या होगा उसका करेक्ट आंसर। चलो देखो सबसे पहले की बात की जाए तो आपको पता है कि बालक को कोई जन्म लेते ही वो रोता क्यों है, वो रोना कोई कहीं सीख के थोड़ी आया। तो सामान्य उत्तेजना के अंदर आता है रोना है, फिर हंसना है, तो वो वो सारी क्या है, ये सामान्य उत्तेजना है जो है, सामान्य उत्तेजना यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तो सामान्य उत्तेजना में यही आता है कि रोना, हंसना, है ना, तो ये सारी सामान्य उत्तेजनाएं हैं। तो ये यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। यही होता है ना, पहला जब बालक पैदा होता तो वो रोता हुआ अगर नहीं रोए तो एक तरीके से संगीन माहौल छा जाता है कि नहीं यार रो क्यों नहीं रहा, तो वहाँ पर रोता है बच्चा, तो रोता था तो सामान्य दृष्टिगोचर है बिल्कुल। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा यहाँ पर। बाकी भय वगैरह दुख वगैरह ये तो बाद में उसे पता चलता है जब समाज में रहकर या वातावरण में रहकर उनके अनुकूल हो जाता है, सीखता है, उसके बाद उन्हें लगता है। चलो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा।
बिल्कुल स्वागत है सभी का। बिल्कुल आपको क्वेश्चन कैसा लग रहा है? अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो बिल्कुल कंजूसाई ना करें, बिल्कुल वीडियो को उठाकर शेयर कर दीजिएगा। बिल्कुल स्वागत है आपका। वह अवस्था है, वह अवस्था है जिसमें एक किशोर बालक बालिका प्रौढ़ के समान लंबाई प्राप्त कर लेता है। आपको बताना है कि वो कौन सी अवस्था है जिसमें एक किशोर है जो बालक बालिका प्रौढ़ के समान लंबाई प्राप्त कर लेता है। तो किस अवस्था में कर लेता है कि वो बड़ों के समान बड़ी लंबाई प्राप्त कर लेता है। ऑप्शन ए है यहाँ पर लड़कों के लिए पंद्रह वर्ष तथा लड़कियों के लिए सोलह वर्ष, लड़कों के लिए बारह वर्ष तथा लड़कियों के लिए चौदह वर्ष, लड़कों के लिए सोलह वर्ष तथा लड़कियों के लिए अठारह वर्ष, और लास्ट ऑप्शन डी है यहाँ पर लड़कों के लिए बाईस वर्ष तथा लड़कियों के लिए चौबीस वर्ष। जल्दी से करेक्ट आंसर बता दीजिएगा, जल्दी आपको करेक्ट आंसर देना है। बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो भाई जल्दी आंसर दे। चलो करेक्ट आंसर बता देते हैं। ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिएगा जब प्रौढ़ की अवस्था लंबाई प्राप्त करता है तो लड़कों के लिए होगा सोलह वर्ष की आयु में लड़का बड़ों की तरह लंबा बच जाता है कि यार जल्दी लंबा हो गया, बिल्कुल सोलह वर्ष की आयु में, तथा लड़कियों के लिए है अठारह वर्ष। ध्यान दीजिएगा सोलह और अठारह, सोलह और अठारह, बिल्कुल सोलह है लड़कों के लिए, लड़कियों के लिए है अठारह वर्ष। बिल्कुल स्वागत है आपका सभी का। बिल्कुल चलो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। तो देखिएगा क्वेश्चन है आपके सामने, बालकों में, बालकों में जो रुचियों, बालकों में जो रुचियों संबंधी व्यक्तिगत विभिन्नताएं पाई जाती है वे निम्न में से किसका परिणाम है? बालकों के अंदर जो रुचियां, जो रुचियों से संबंधित व्यक्तिगत जो विभिन्नताएं पाई जाती है वो किसका परिणाम है? आपको बताना है आयु का, लैंगिक विभेदता का, या आनुभविक पृष्ठभूमि का, या प्रदत्त अवसरों का। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिएगा। बालकों के अंदर जो रुचियां संबंधी व्यक्तिगत विभिन्नता है, रुचियां संबंधी है ना, अब ध्यान से आंसर दे इसका। चलो भाई करेक्ट आंसर बता देते हैं। यहाँ पर कंफ्यूजन होने वाली बात नहीं है, वैसे कंफ्यूजन होता है बिल्कुल, मनोविज्ञान सब्जेक्ट ही ऐसा है, कंफ्यूजन तो होना पड़ता है, है ना। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा, यानी आनुभविक पृष्ठभूमि का। यानी देखो रुचि का शब्द जहां पर भी आए तो ये ध्यान देना, रुचि आनुभविक पृष्ठभूमि पर निर्भर करती है। रुचि तभी बनती है, बच्चा जन्म से रुचि साथ में लेकर नहीं आता है कि उसके इस चीज़ में रुचि है, वो तो वातावरण को देखकर सीखता है और वातावरण के माध्यम से ही उसमें रुचि पैदा होती है कि किसके प्रति क्या विशेषताएं है, तो वो उसके माध्यम से उसे रुचि, उसके मन के अंदर एक रुचि उत्पन्न होती है कि मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इसमें उस काम में वो इंटरेस्ट लेता है। तो देखिएगा ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल स्वागत है सभी का। तो बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है। आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ रहा है, वाकई में आपको लग रहा है कि क्लास धमाकेदार चल रही है, तो जल्दी से वीडियो को उठाकर शेयर कर दीजिएगा। बिल्कुल बिल्कुल अगली बार हम शेयर्स करने वालों का भी नाम लेंगे। बिल्कुल तो अगला आपके सामने ऑप्शन आ चुका है या क्वेश्चन आ चुका है, प्रेम के विकास की प्रथम अवस्था का आधार है। आपको बताना है प्रेम की, प्रेम के विकास की प्रथम अवस्था का आधार क्या है।
ऑप्शन ए, बालक का अपनी माता के प्रति प्रेम, बालक को अपने भाई या बहन के प्रति प्रेम, बालक का स्वयं के प्रति प्रेम, बालक का अन्य बालकों के प्रति लगाव। तो प्रेम के विकास की प्रथम अवस्था आपको बताना है। सीधा सा आंसर है, बिल्कुल आप बता दोगे, बिल्कुल करेक्ट आंसर बताए। जब बच्चा जन्म लेता है तो बालक का जो प्रेम की अवस्था की यहाँ पर बात की गई है विकास की, वो क्या है? तो चलो दोस्तों बता देते हैं कुछ। यहाँ पर बालक का अपनी माता के प्रति प्रेम आंसर दे रहे हैं, कंफ्यूजन दो ही में है। ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा बालक का स्वयं के प्रति प्यार, यानी बालक का शुरुआत के अंदर जो विकास होता है प्रेम का वो स्वयं के प्रति होता है, उसके बाद माता पिता भाई बहन वगैरह सबके प्रति आपको नजर आया था। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यहाँ पर बालक का स्वयं के प्रति प्यार। देखो कंफ्यूजन करने वाले बिल्कुल है, उसके बाद आपका बिल्कुल बालक का अपनी माता के प्रति प्यार है, तो बिल्कुल ये भी कंफ्यूजन करने वाला है। अगर आपको कहीं लगे कि ऑप्शन ए भी राइट हो सकता है तो आप प्रूफ के साथ हमें कमेंट में बता सकते हैं। जहां तक मुझे लगता है ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। बिल्कुल स्वागत है आपका, बिल्कुल ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका, बिल्कुल बिल्कुल। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल अगर आपको लगता है कि कहीं बिल्कुल ये आप ही का परिवार है, अगर कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप बेफिक्र होकर कमेंट कर सकते हैं, उसका सॉल्यूशन आपके कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा या अगली क्लास में आपको बता दिया जाएगा। चलो चलते हैं, बिल्कुल स्वागत है सभी का। देखिएगा अगला क्वेश्चन है आपके सामने, एक छोटा बालक एकांत स्थान में डरने लगता है। एक छोटा बालक एकांत स्थान में डरने लगता है, इसका कारण यह है कि एक छोटा बालक एकांत स्थान में डरने लगता है, इसका कारण यह है कि बालक में समुदाय की भावना जन्मजात पाई जाती है, बालक में जन्मजात भय संवेग पाया जाता है, बालक में अनुबंधन पाया जाता है, बालक में सहायता की बुनियादी आवश्यकता उपस्थित या उपस्थित रहती है। बताओ जल्दी से, जल्दी भाई। चलो भाई बिल्कुल यह भी क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, वास्तव में धांसू क्वेश्चन है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा, बालक में अनुबंधन पाया जाता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर की बात की जाए तो ऑप्शन सी होगा, बालक में अनुबंधन पाया जाता है। तो बिल्कुल ऑप्शन सी जिन्होंने आंसर दिया बिल्कुल आपका स्वागत है। तो देखिएगा अगला क्वेश्चन है आपके सामने, एक बालक में भय संवेग के उत्पन्न होने का स्वाभाविक उद्दीपन क्या है? एक बालक में भय संवेग के उत्पन्न होने का स्वाभाविक उद्दीपक क्या है? ऑप्शन ए रोएदार प्राणी, ऑप्शन बी अंधकार युक्त स्थान, ऑप्शन सी तेजी से गिरती वस्तु, ऑप्शन डी खेलकूद प्रतियोगिताएं। चलो चार ऑप्शन है आपके सामने, चारों में से करेक्ट आंसर दे। देखिएगा क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है, मस्त क्वेश्चन है, बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं बिल्कुल। उसके बाद हम और भी मॉडल पेपर लेंगे। चलो बताओ जल्दी।
देखो बालक में भय संवेग के उत्पन्न होने का जो स्वाभाविक उद्दीपक क्या है, तो किसके माध्यम से बालक में भय उत्पन्न होता है? तो बिल्कुल अंधकार युक्त युक्त स्थान से बालक में भय पैदा होता है ना। बिल्कुल जब बालक छोटा होता है तो उसे भूतों की कहानियां सुनाई जाती है, है ना। जब तब उसको क्या करता है, वो अंधेरे से डरने लग जाता है कि अंधेरा जाएगा नहीं यार, यहाँ पर भूत है, हमें खा जाएगा, है। तो वही चीज़ है। उद्दीपक क्या होगा यहाँ पर डरने का? तो डरने का उद्दीपक एक ही स्थान है कि अंधकार युक्त, यानी अंधकार युक्त स्थान से डरेगा बालक। बिल्कुल बिल्कुल। चलो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। चलो चलो भाई अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसके द्वारा प्राथमिक कक्षा में शारीरिक शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए? आप यहाँ पर क्वेश्चन देखिएगा, नवा क्वेश्चन है, निम्न में से किसके द्वारा प्राथमिक कक्षा में शारीरिक शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए? प्राथमिक कक्षा में शारीरिक शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए, आपको बताना है। ऑप्शन है नियमित रूप से कक्षा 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 शिक्षक के द्वारा, विशेष व्यायाम शिक्षक के द्वारा, विद्यालय के नर्स के द्वारा, कक्षा शिक्षक तथा व्यायाम शिक्षक के परस्पर सहयोग के द्वारा। जल्दी बताएं अपना करेक्ट आंसर। चलो भाई चल, चलो बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, कक्षा शिक्षक तथा व्यायाम शिक्षक के परस्पर सहयोग के द्वारा उनको ये शिक्षा दी जानी चाहिए। बिल्कुल ऑप्शन फोर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। देखो कक्षा शिक्षक तथा व्यायाम शिक्षक दोनों के द्वारा दी जानी चाहिए। अगर व्यायाम शिक्षक भी शिक्षा देता है और कक्षा शिक्षक के माध्यम से भी दी जानी चाहिए। चलो भाई ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। और जिन्होंने आंसर दिया बिल्कुल आपका स्वागत है। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। और ये आपका स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, संवेग से हमारा तात्पर्य निम्न में से किससे है? आपको बताना है कि संवेग, संवेग से हमारा तात्पर्य किससे है, ये आपको बताना है। बिल्कुल स्वागत है आपका सभी का, बिल्कुल एक नए जोश के साथ पढ़ते रहे। आप देख रहे हैं NR STUDY e learning. Option है देखिएगा, बालक की विशेष दशा के लिए उत्तर से, बालक की संवेगात्मक अनुक्रिया से। ऑप्शन सी है बालक की उदित उद्दीप्त अवस्था जो कि उद्दीपक के संदर्भ में अनुक्रिया द्वारा व्यक्त करने से है। ऑप्शन डी है बालक के असंगठित व्यवहार से। जल्दी बताओ भाई। चलो भाई करेक्ट आंसर बता देते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। देखो बालक की उदी उद्दीप्त अवस्था यानी किसी उद्दीपक के संबंध में अनुक्रिया करने द्वारा या अनुक्रिया द्वारा व्यक्त करने में, यानी वो किसी उद्दीपक को प्राप्त करता है तो जो वो प्रक्रिया दोहराता है, जो उसमें परिवर्तन आते हैं, जिस प्रकार की वो प्रक्रिया करता है तो वही तो उसके संवेग है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा। बिल्कुल कंफ्यूजन होने वाली बात है, चारों ही ऑप्शन इसी प्रकार के लग रहे हैं और ऐसा ही लगता है। बिल्कुल ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। चलो स्वागत है आपका सभी का। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल अगला क्वेश्चन है, बालक की वह अवस्था जिसमें उसका खेलकूद संबंधी रुचि के प्रति अधिकतम विकास होता है। आपको बताना है बालक की वह अवस्था जिसमें उसका खेलकूद संबंधी रुचि के प्रति अधिकतम विकास होता है। ऑप्शन ए प्राथमिक बाल्यावस्था, ऑप्शन बी पूर्व किशोरावस्था, ऑप्शन सी प्रारंभिक किशोरावस्था, ऑप्शन डी अंतिम किशोरावस्था। तो चार ऑप्शन है आपके सामने, चारों में से एक इसका करेक्ट आंसर दे दीजिएगा। बालक की वो अवस्था जिसमें उसका खेलकूद संबंधी रुचि के प्रति अधिकतम विकास होता है। चलो दोस्तों बता देते हैं करेक्ट आंसर। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा पूर्व किशोरावस्था। देखो पूर्व किशोरावस्था एक होती है किशोरावस्था, तो पूर्व किशोरावस्था के अंदर ही बालकों का खेलकूद के प्रति अधिकतम विकास होता है। तो ये क्वेश्चन भी हम कर चुके हैं बिल्कुल। चलो भाई चलते हैं, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा बिल्कुल बिल्कुल। स्वागत है सभी का। तो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर बिल्कुल। चलो भाई अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, चलो दिख रहा है सभी को। चलो भाई जल्दी से शेयर कर दीजिएगा वीडियो, है ना। बिल्कुल। भय संवेग तथा क्रोध में निकटतम संबंध है। बिल्कुल भय संवेग तथा क्रोध में निकटतम संबंध है। इस तथ्य की उपयुक्त व्याख्या निम्न में से किसके द्वारा की जा सकती है? अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बिल्कुल। भय संवेग तथा क्रोध में निकटतम संबंध है। भय संवेग तथा क्रोध में निकटतम संबंध है, इस तथ्य की उपयुक्त व्याख्या निम्न में से किसके द्वारा की जा सकती है? ऑप्शन ए दोनों के अंतर्निहित कारकों में समानता द्वारा, ऑप्शन बी क्रोध से उत्पन्न अनुबंधन द्वारा, ऑप्शन सी दुख की समरूप भावना द्वारा, ऑप्शन डी दोनों में समरूपता द्वारा। चलो भाई जल्दी से आंसर दे, बिल्कुल कंफ्यूजन करने वाले हैं सारे ही सारे ऑप्शन। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी दुख की समरूप भावना द्वारा। दुख की समरूप भावना द्वारा। देखो जब भय लगता है तो आदमी को दुख तो होता है ना, बिल्कुल अचानक डर जाता है, फिर उसमें थोड़ा फिर दुख, ये सारे जो निकटतम आप बात की जाए भय संवेग और क्रोध, तो ये सारे दुख की समरूप भावना द्वारा ही उत्पन्न होते हैं और दोनों तीनों का इसी प्रकार दुख की समरूप भावना द्वारा संबंधित है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल यहाँ पर कंफ्यूजन करने वाला है सारे ऑप्शन, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर ऑप्शन सी की बात की गई है, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा। बिल्कुल चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है अगला, करीब 11 वर्ष की उम्र में बालकों में निम्न में से किस क्षेत्र में लैंगिक परिवर्तन मुखर होने लगते हैं? शारीरिक शक्ति के क्षेत्र में, उत्तम मांसपेशीय समन्वय के क्षेत्र में, ऑप्शन सी व्यक्तित्व विकास के क्षेत्र में, ऑप्शन डी बौद्धिक विकास के क्षेत्र में। चलो जल्दी से अपना आंसर दे दीजिएगा, क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। बिल्कुल बिल्कुल सभी का स्वागत है, बिल्कुल ऐसा ही अपने आंसर देते रहे, बिल्कुल स्वागत है सभी का। चलो जल्दी दो।
करीब 11 वर्ष की उम्र में बालकों में निम्न में से किस क्षेत्र में लैंगिक परिवर्तन मुखर होने लगते हैं? तो आपको बताना है करेक्ट आंसर। चलो आपको बता देते हैं करेक्ट आंसर की बात की जाए तो उत्तम मांसपेशीय समन्वय के क्षेत्र में है ना, मांसपेशीय विकास होने लग जाता है उत्तम मांसपेशीय समन्वय के क्षेत्र में। बिल्कुल ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, जल्दी आंसर देते रहे। बिल्कुल स्वागत है सभी का, अपने आंसर आने चाहिए। बिल्कुल, एक बालक के व्यवहार पर निम्न में से कौन सा व्यवहार न्यूनतम प्रभाव डालता है? एक बालक के व्यवहार पर निम्न में से कौन सा व्यवहार न्यूनतम प्रभाव डालता है? तो न्यूनतम प्रभाव कौन सा डालता है आपको बताना है। वातावरण संबंधी शक्तियां, ग्रंथीय असंतुलन, व्यक्ति की आवश्यकताओं की असंतुष्टि या मूल प्रवृत्तियां। करेक्ट आंसर कौन सा होगा? मूल प्रवृत्तियां ना। ऑप्शन फोर यहाँ पर करेक्ट आंसर है मूल प्रवृत्तियां। बिल्कुल स्वागत है सभी का। चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। शिशुओं के व्यवहार में जो संपूर्ण गति प्रकट होती है, शिशुओं के व्यवहार में जो संपूर्ण गति प्रकट होती है उसकी व्याख्या निम्न में से किस आधार पर की जा सकती है? ऑप्शन ए शिशु के उच्चतम उत्तेजना के आधार पर, ऑप्शन बी शिशु के केंद्रीय स्नायु तंत्रिका विकास के आधार पर, ऑप्शन सी शिशु में विद्यमान अधिकतम ऊर्जा शक्ति के आधार पर, ऑप्शन डी शिशु के मस्तिष्क में न्यूनतम विभेदनशीलता के आधार पर। चारों के चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, चारों को आपको आंसर देना है। बिल्कुल आपको क्वेश्चन कैसा लग रहा है बिल्कुल कमेंट करते रहें और कमेंट में अपना आंसर देते रहें। बिल्कुल शिशु के व्यवहार में जो संपूर्ण गति प्रकट होती है उसकी व्याख्या निम्न में से किस आधार पर की जा सकती है? देखो सीधी सी बात है, शिशु के व्यवहार में संपूर्ण गति, तो शिशु के व्यवहार की बात की गई है यहाँ पर, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा, शिशु के केंद्रीय स्नायु तंत्रिका विकास के आधार पर, है ना। शिशु के केंद्रीय तंत्रिका, शिशु के केंद्रीय स्नायु तंत्रिका विकास के आधार पर हम उनकी व्याख्या कर सकते हैं। बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चलो भाई क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न में से वो कथन जो शिशु के व्यवहार को प्रदर्शित करता है। विवेदनशीलता, सामान्यकरण, जन्मजात गुण या एकात्मकता। शिशु के व्यवहार को देखो क्वेश्चन है ना, जबरदस्त क्वेश्चन है ना, बिल्कुल जबरदस्त क्वेश्चन है। ऑप्शन बी जबरदस्त है और इसका आंसर भी जबरदस्त है, सामान्यकरण है ना। सामान्यकरण, जो सामान्यकरण मैंने आपको बताया था अभी, सामान्य उत्तेजना, तो सामान्य उत्तेजना से रिलेटेड आपका सामान्यकरण, बिल्कुल सामान्य उत्तेजना करेगा, रोना हंसना धोना ये तो सामान्य क्रिया होगा, तो वही बिल्कुल शिशु के व्यवहार को प्रदर्शित करेगा सामान्यकरण, इसका करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल इसके बारे में हम कर चुके हैं ना, सामान्य उत्तेजना की बात की थी हमने, तो वही है यहाँ पर, है ना। बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा, स्कूल, स्कूल नहीं, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर। बिल्कुल जिन्होंने ऑप्शन बी आंसर दिया बिल्कुल आपका स्वागत है। तो ये लो भाई अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। बिल्कुल पहले तो एक और बात हम आपको बता देते हैं, ध्यान दीजिएगा। ये जो क्लास है फेसबुक पर तीस इकतीस बत्तीस मिनट चलेगी, उसके बाद क्लास देखने के लिए आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल का लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा, बिल्कुल पेज पर मिल जाएगा बिल्कुल। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बालक के शारीरिक आकार में वृद्धि प्राय, बालक के शारीरिक आकार में वृद्धि प्राय निम्नलिखित सभी कारकों से प्रभावित होती है, किंतु वर्तमान शोध अध्ययनों ने निम्नलिखित कारकों को अमान्य घोषित किया है। बालक के शारीरिक आकार में वृद्धि प्राय निम्नलिखित सभी कारकों से प्रभावित होती है, किंतु वर्तमान शोध अध्ययनों ने निम्नलिखित कारकों को अमान्य घोषित किया है। ऑप्शन ए सामाजिक आर्थिक स्तर, ऑप्शन बी युद्ध एवं उनसे उत्पन्न विभीषिकाएं, ऑप्शन सी मानसिक आयु, ऑप्शन डी मांसपेशीय समंजन। जल्दी बताएं अपना उत्तर। देखिएगा यहाँ पर शारीरिक आकार की बात की गई है तो आपको बताना है सभी कारकों से प्रभावित होते, किंतु वर्तमान शोध अध्ययनों ने निम्नलिखित कार्यों को अमान्य घोषित किया है। चलो भाई ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। वर्तमान में इसको अमान्य घोषित कर दिया गया है, मांसपेशीय समंजन, है ना। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर होगा। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन कैसा लग रहा है? बिल्कुल देखो कमेंट करते रहना, ऐसा नहीं आप क्लास देख के चले जाओ, कमेंट क्या करो, क्या पता ये क्वेश्चन एग्जाम में पड़ जाए। प्रारंभिक बाल्यावस्था के संबंध में वह कथन जो वातावरण संबंधी प्रभाव के विषय में सत्य है। प्रारंभिक बाल्यावस्था वह कथन जो वातावरण संबंधी प्रभाव के विषय में सत्य है। ऑप्शन ए जन्म होने तक वातावरण का प्रभाव बालक पर नहीं पड़ता है। वातावरण संबंधी कारक गर्भस्थ शिशु के विकास को प्रभावित नहीं कर सकते। बालक का प्राकृतिक व्यवहार उस समय तक रूपांतरित रूपांतरित नहीं किया जा सकता जब तक कि बालक में शिक्षण द्वारा सीखने का विवेक उत्पन्न नहीं हो जाता। जो भी परिवर्तन बालक के आनुवंशिकता में किए जा सकते हैं वे बालक के वंशानुक्रम प्रतिमानों से संबंधित होते हैं। चलो भाई करेक्ट आंसर की बात की जाए तो ऑप्शन फोर होगा बिल्कुल, बाकी तो एक भी इसका करेक्ट आंसर नहीं है। और ऑप्शन फोर इसमें है कि जो भी परिवर्तन बालक के आनुवंशिकता में किए जा सकते हैं, बिल्कुल आनुवंशिकता में किए जा सकते हैं, वे बालक के वंशानुक्रम प्रतिमानों से संबंधित हो होता है। बिल्कुल आनुवंशिकता वाले किससे संबंधित होंगे? बिल्कुल वंशानुक्रम से संबंधित होंगे। बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन फोर होगा। बिल्कुल व्याख्या करने की जरूरत है, बिल्कुल समझ में आ जाना चाहिए। बिल्कुल चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
ये लो अगला क्वेश्चन है, टेढ़ा मेढ़ा है पर क्वेश्चन है ना। शिशु विकास के संदर्भ में व्यक्तित्व का तात्पर्य है विभिन्न सामाजिक नियमों के मध्य विभेद करना, शिशुओं के क्रियाकलापों की पूर्व क्रियाकलापों से तुलनात्मक स्थिति ज्ञात करना। ऑप्शन सी शिशु द्वारा पारिवारिक नियमों का विरोध करना। ऑप्शन डी शिशु में विशिष्ट योग्यताओं का विकास। चलो भाई करेक्ट आंसर बता देते हैं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा शिशु के क्रियाकलापों की पूर्व क्रियाकलापों से तुलनात्मक स्थिति ज्ञात करना। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। चलो जिन्होंने ऑप्शन बी आंसर दिया बिल्कुल आपका स्वागत है। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। यार आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। चलो, बालकों में पूर्व बाल्य अवस्था संबंधी जो व्यवहार प्रकट होता है वो आपको बताना है। वो है मूल मूल प्रत्यात्मक और स्थानीय प्रतिवर्त यादृच्छिक क्रियाएं, संपूर्ण शरीर से क्रियाएं। देखो मूल पर्यात्मक, स्थानीय प्रतिवर्त और यादृच्छिकृत क्रियाएं या संपूर्ण शरीर से क्रियाएं। देखो बालकों में पूर्व बाल्यावस्था में आपको पता है सबसे ज्यादा वो खेलकूद करता है, तो सीधी सी बात है संपूर्ण शरीर की क्रिया होगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन फोर होगा। बिल्कुल स्वागत है आप सभी का। चलो भाई अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। क्या कारण है कि शिक्षण के समय, क्या कारण है कि शिक्षण के समय शिक्षक बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं पर ध्यान देना पसंद करता है? क्या कारण है कि शिक्षण के समय शिक्षक बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं पर ध्यान देना पसंद करता है? ऑप्शन ए है यहाँ पर बालक के स्वाभाविक विकास गति में न्यूनतम हस्तक्षेप की जानकारी के लिए कक्षा संबंधी अनुभव को परिपक्वता दर से समन्वित करने या करके कक्षीय अनुभव प्रदान करने के लिए। ऑप्शन सी है जब तक छात्र किसी अधिगम कौशल के प्रति उपयुक्त अभिवृद्धि प्रकट करे तब तक उसके शिक्षण को टाल देना चाहिए। ऑप्शन डी है यदि बौद्धिक एवं शैक्षिक विकास की कुछ मात्रा में हानि भी होती है फिर भी छात्र के सामाजिक तथा शारीरिक विकासों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए। जल्दी बताओ करेक्ट आंसर। देखो क्वेश्चन समझ लीजिएगा कि शिक्षण के समय शिक्षक बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं पर ध्यान देना पसंद करता है क्योंकि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा कक्षा संबंधी अनुभव को परिपक्वता दर से समन्वित करके कक्षीय अनुभव प्रदान करने के लिए। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है, है ना। बिल्कुल स्वागत है जिन्होंने ऑप्शन बी आंसर दिया, बिल्कुल स्वागत है सभी का। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। ये आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन।
कुशाग्र बुद्धि अथवा प्रतिभाशाली बालक वह है, कुशाग्र बुद्धि अथवा प्रतिभाशाली बालक वह है जो निरंतर किसी भी उचित कार्य क्षेत्र में अपनी अद्भुत कार्य कुशलता तथा प्रवीणता का परिचय देता है। यह कथन किसका है? कुशाग्र बुद्धि अथवा प्रतिभाशाली बालक वह है जो निरंतर किसी भी उचित कार्य क्षेत्र में अपनी अद्भुत कार्य कुशलता तथा प्रवीणता का परिचय देता है। यह कथन किसका है? हेविंग, हर्स्ट, कोहलबर्ग, स्किनर या पियाजे। चलो करेक्ट आंसर बता देते हैं। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा हेविंग हर्स्ट। क्या होगा करेक्ट आंसर? हेविंग हर्स्ट इसका करेक्ट आंसर है। बिल्कुल स्वागत है सभी का। कुशाग्र बुद्धि अथवा प्रतिभाशाली बालक वो है जो निरंतर किसी भी उचित कार्य क्षेत्र में अपनी अद्भुत कार्यकुशलता अथवा परिणता का परिचय देता है। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, निम्न में से क्या मानसिक रूप से पिछड़े बालकों की विशेषता है? आपको बताना है कि निम्न में से क्या मानसिक रूप से पिछड़े बालकों की विशेषता है। ऑप्शन ए संवेगात्मक रूप से अस्थिरता, ऑप्शन बी रुचियों का सीमित होना, ऑप्शन सी निरंतर अव्यवस्था होना या उपयुक्त सभी। देखो मानसिक रूप से पिछड़े बालक की विशेषता की बात की गई है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन कौन सा होगा? फोर इसका आंसर होगा। संवेगात्मक रूप से अस्थिरता, रुचियों का सीमित होना और निरंतर अव्यवस्था का होना। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन फोर होगा। बिल्कुल स्वागत है सभी का। चलो भाई चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है सभी का। क्वेश्चन है टर्मन के अनुसार विशिष्ट बालक की विशेषता है। आपको बताना है कि टर्मन के अनुसार विशिष्ट बालक की विशेषता क्या है। टर्मन के अनुसार विशिष्ट बालक की विशेषता, ऑप्शन ए उत्तम शारीरिक विकास, ऑप्शन बी शैक्षिक विकास, ऑप्शन सी बौद्धिक विकास, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। टर्मन के अनुसार विशिष्ट बालक की विशेषता। चलो भाई टर्मन के अनुसार विशिष्ट बालक की विशेषता यहाँ पर होगा बौद्धिक विकास। तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर है बौद्धिक विकास। तो बौद्धिक विकास यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने ऑप्शन सी आंसर दिया बिल्कुल आपका स्वागत है। तो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यार आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, निम्न में से क्या प्रतिभाशाली बालकों की समस्या है? आपको बताना है कि निम्न में से प्रतिभाशाली जो बालक होते हैं उनकी समस्या क्या है। गिरोहों में शामिल होना, अध्यापन विद्या, स्कूल विषयों और व्यक्तियों के चयन की समस्या या उपयुक्त सभी। देखो प्रतिभाशाली जो बालक होते हैं उनकी क्या समस्या होती है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर अपना दे दीजिएगा। जो ज़्यादा होशियार होता है ना बिल्कुल प्रतिभाशाली, तो उनकी क्या समस्या होती है? बिल्कुल गिरोह में शामिल हो सकते हैं, यह उनकी समस्या होती है। अध्यापन विद्या भी उनकी समस्या होती है और स्कूल विषय और व्यक्तियों के चयन की भी समस्या होती है। ऑप्शन फोर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, उपयुक्त सभी। बिल्कुल स्वागत है सभी का। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
देखो क्वेश्चन है आपके सामने, विशिष्ट बालक का संबंध निम्न में से किसके साथ है? विशिष्ट बालक का संबंध निम्न में से किसके साथ है? बुद्धि स्तर के, निष्पत्ति स्तर के, आर्थिक स्तर के या सामाजिक स्तर के? सीधी सी बात है, विशिष्ट बालक है तो बुद्धि स्तर से ही होगा, बिल्कुल संबंध। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल स्वागत है सभी का। विशिष्ट बालक कोई किसी में विशिष्ट होता है तो बुद्धि स्तर से ही होगा, है ना, बिल्कुल ऑप्शन ए। बिल्कुल कोई गणित में होता है, कोई किसी भी सब्जेक्ट में हो सकता है, बिल्कुल ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एक शिक्षक के लिए पिछड़े बालकों को शिक्षा के क्षेत्र में अग्रणी करने हेतु, एक शिक्षक के लिए पिछड़े बालकों को शिक्षा के क्षेत्र में अग्रणी करने हेतु निम्न में से क्या आवश्यक है? ऑप्शन ए पिछड़ेपन के कारणों की खोज करना, ऑप्शन बी व्यक्तिगत रूप से उनका ध्यान रखना, ऑप्शन सी पाठ्यांतर क्रियाओं की व्यवस्था या उपयुक्त सभी। अरे नींद तो नहीं आने लग गई? ऐसा नहीं कि सर तो लोरी सुना रहे हैं उसी वे में चल रहे हैं ना, बिल्कुल नहीं। करेक्ट आंसर है बिल्कुल नए जोश के साथ, बिल्कुल बिल्कुल देखिएगा ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी पिछड़ेपन के कारणों की खोज करना, व्यक्तिगत रूप से उनका ध्यान रखना या पाठ्यांतर क्रियाओं की व्यवस्था। ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर है। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत है सभी का जिन्होंने आंसर दिया है। बिल्कुल क्वेश्चन है, निम्न में से क्या प्रतिभाशाली बालकों में के शिक्षण हेतु उपयुक्त है? देखो निम्न में से प्रतिभाशाली बालकों के शिक्षण हेतु क्या उपयुक्त है? गतिवर्धन, संपन्नीकरण, विशिष्ट कक्षा या ये सभी। देखो प्रतिभाशाली बालकों का शिक्षण हेतु उपयुक्त विधि सभी है, बिल्कुल ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल बिल्कुल जिन्होंने आंसर दिया है बिल्कुल आपका स्वागत है। बिल्कुल चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सी एक मंद बुद्धि बालक की विशेषता नहीं है? आपको बताना है कि कौन सी एक मंद बुद्धि बालक की विशेषता नहीं है, आपको बताना है। ऑप्शन ए सीखने की मंद गति, ऑप्शन बी अमूर्त चिंतन का अभाव, ऑप्शन सी शारीरिक दोष, ऑप्शन डी मौलिकता। निम्न में से कौन सी एक मंद बुद्धि बालक की विशेषता नहीं है? सीखने की मंद गति, अमूर्त चिंतन का अभाव, शारीरिक दोष, मौलिकता। बिल्कुल ये क्वेश्चन आ चुका है तो मौलिकता उसकी विशेषता नहीं है, बिल्कुल ऑप्शन फोर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिएगा आज का आखिरी सवाल आपके स्क्रीन पर आ चुका है। एक उत्तम शिक्षक को न्यूनतम ढंग से किस स्तर तक शिक्षण करना चाहिए? एक उत्तम शिक्षक को न्यूनतम ढंग से किस स्तर तक शिक्षण करना चाहिए? स्मृति स्तर तक, अवबोध स्तर तक, चिंतन स्तर तक या मूल्यांकन स्तर तक?
बिल्कुल जितना याद हो सके उतना ही अवबोध स्तर तक है ना, तो जितना बोध कराया जा सके, बिल्कुल अवबोध स्तर। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल जिन्होंने ऑप्शन बी आंसर दिया बिल्कुल आपका स्वागत है। तो जल्दी से दोस्तों आपका जो ये प्यार है यूं ही बना रहे। तो आपको क्लास कैसी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताएं बिल्कुल, और पेज को फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बिल्कुल सभी का स्वागत है और ऐसे ही आप अपना प्यार बनाए रखें और वीडियो को शेयर लाइक शेयर जरूर करते रहे। धन्यवाद दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए।